नमस्कार मैं जुनीता अपने चनाई जी की चन रेस्पी में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए लेक्टा बर्फी की रेस्पी बिल्कुल हलवाई इस्टाल खाने में बहुत ही टेश्टी और बनाना बिल्कुल असान एक पर यह अपने किसी को खला दी या खुद खाऊगे तो पता लग जाएगा कि यह अपने हलवाई से भी ज्यादा अच्छी बिनाई है और बिल्कुल सोप खाने में भी और यह देखिए इमने तो स्टार्ट करते हैं अपनी नही रेस्पी हम दल्ये से रोड़ा बर्फी बन इसी से डोड़ा बर्फी बनाते हैं यह दल्या भी ज्याओं को अंकुरित करने के बाद फिर उनको पीछा जाता है तो आज हम भी इसी से बनाएंगे गैस पर हमने यह को रख दिया तीन टेबल स्पून गी घी हमारा गरम हो गया तो डाल देंगे एक कप ज्याओं का दल्या अब हम अपने दल्या को मेड्यी माच पर लगाता चलाते हुए भून लेंगे गैस की फिल्म हमें मेड्या में रखने हैं यह हमारा दल्या भून गे हमने लगता है चलाते भून आए यह ज्यादा डार्फ नहीं लिइन हम अलका सा बस ब्राऊन हो जायए इतना ही बूनना है अब हम इसमें पानी डालेंगे, जिसकप से हमने दलिया लिया था उसी कप से, अब हम इसमें पानी डालेंगे, हमें दलिये का तीन गुना पानी डाल ला है, एक बड़ी पहले हम मिला देंगे दलिये को, अब हम कुकर को बंद करतेंगे, और इसमें पान से छे सीटी लगा देंगे, पान से छे सीटी में हमारा दलिया बिल्कुल अच्छे से गल जाएगा, जब तक हमारा दलिया पक रहा है, तो बागी की त्यारी कर लेते हैं, यहाँ एक पावल या बावल में डालेंगे, एक कप दूद, अब इस दूद में डालेंगे, चार बड़े चमच, मिल्क पावडर, और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे पहले, मिल्क पावडर डालने से हमारी पावफि में खोई जैसा स्वाद आएगा, अब पिछ में डाल देंगे, एक टी स्पॉन, कोको पावडर, इससे हमारी पावफि में कलर अच्छा आएगा, इसको भी मिक्स कर देंगे, हम ने यहां डिस्कव की साइता से, सारे लंच खतम कर लिए, आप देख सकते हैं, यह बिल्कुल, लंच प्री बेटर बन गया, अब हम इसको रखते हैं, साइड में, अपने डले को चेक कर लेते हैं, यह हमारे कुकर में 5-6 सीटे लग चुकी है, और इसका प्रेसर भी निकल गया था, अपने डले को चेक कर लेते हैं, यह देखे हमारा दली आच्छे से फूल किया है इसका सराव पाने भी सुगय है आप इसको इस तरह से भी चेक कर सकते हैं यह अच्छे से पक गया है अब सारे दले को हमें कड़ाई में डाल देते हैं जिसे कि हम इसको आच्छे से पका सके दूद में अब हमने गैस की फ्लेम को ओन कर दिया है और लोग को हमने मेडियम पे रख दिया है जो अमने दूद त्यार किया है मिल्क पाउडर और कोको पाउडर का उसको इसमें डाल देते अब इसको हम लगाता चलाते भी पका लेते हैं दूद में कैस की फिल्म हम मीटियम रखेंगे अब मीटियम आज पर हम इसको 5-6 मिनट तक पकाएंगे यहां मैंने अपनी दलिये को 5-6 मिनट के लिए मीटियम आज पर लगाता चलाते विए पका लिया हैं अब मुझ में डालेंगे मैंने एक टी स्पोर निबू का रख लिया है और इसको भी डाल देंगे इसके डालने से दूद हमारा फटेगा और फिर हमारी बर्टी अच्छी बनेगी और इसको 2-3 मिनट और पका लेते हैं शीत्रे से यहां हमने अपने तलिये को 2-3 मिनट और पका लिया है दूद भी हमारा फट गया है अब हम इसमें चीनी डाल देते हैं तो चीनी मैं यहां सवक अब डाल रहे हूं अब इसको भी मिला देंगे अब इसमें डाल देंगे आदा चमच एलाइची पाउडर और इसको भी मिक्स कर देंगे इसमें मैं थोड़ा सा कलर डाल रहे हूं रैड कलर है इससे हमाया डोड़ा बर्फी जैसा बिल्कुल कलर आ जाएगा थोड़ा सा मिलाएंगे और इसको लगाता चलाते भी आप इसको पकाए लेंगे इसका सारा पानी हमें सुखाना है यह देखिए हमारा जो दल्या है अब गाड़ा होने लगा है अब हमें से थोड़ा और भी सुखाना है अब इससे लगाता चलाते हैं मीडे माच पर इससे अच्छे से पका लेंगे अब यह गाड़ा हो जाएगा बिल्कुल कड़ाई को छोड़ देगा तब तक हमें इसको पकाना है अब इस समय हम दो चमज घी ओर डाल देते हैं जिससे कि हमारी मिठाई अच्छे से जम सकें यह देखिए हमारे दल्या ने कड़ाई छोड़ दिये अच्छे से यह देखिए अधि थुड़ा काड़ा भी हो गए यह हमारा बर्फी का बैटर बनकर ट्यार हो गय ता हम कर देंगे गैस बन हमने एक पड़तर ले लिया है जिसमें हमने बटर पेपर लगा दिया है और उसके पर हम खड़सा गीह लगा देते हैं जिसे कि हमारी बटर पेपर असानी से निकल जाए अब हम इसमें सारा बैटर डाल देते हैं तो दली हमने पका के रखा है अब हम इसक एसे त हमाए जाए जाए झाबम इसक एसे थे माहते हैं यहां मैंने अपनी बर्फी को सेट कर दिया है उपसे डाल देंगे ड्राइफुट यहां मैंने तोड़ से काजू तोड़ से बदाम ले ले उसको इस तरह से डाल देते हैं अब हम इस बर्फी को दो गंटे के लिए फ्रीज में रख देते हैं उसके बाद हम आपको दिखाते हैं यहां हमारी बर्फी को रखें दो गंटे हो गए हमने फ्रीज में से निकाल लिए अब हम आपको इसे निकाल के दिखाते हैं यह बटर पेपर के वेज़ित से आसानी से निगल जाएगी यह देगे कितनी अच्छी जमीन है न हमारी डोडा बर्पी अब हम आपको इसको कट करके दिखाते हैं के अब हम कुप सकतार वो लो लिखाते हैं के षैप应ा माय मामीन है कि दो हमाँ unified पॉट है यह भीघ दो लिखादाव रैंट कらい कितनी आसा हमाम मैं जम कुब हम? मैं हिसर रहाएँ यह रहता हैं कुब लिखाद़ हैLifeँ है कितनी द Commissioner दूखत है अवाल कि एंग सिध्या नहां दो कि उला हो कि एंग इंग कि एंगा हुआ थो इंग हो एंग कि अजसे हैं। कि अजर कि अजर कर दो, कि अजर के अजर कर दो. यह देखें हमारी रोड़ा बर्फी बनकर त्यार होगी है और यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है एक बली ट्राइ जरूर करना यह हलवाई चे भी ज्याद अच्छे से ज्याद अच्छी बनिये